सोमवार को नगर निगम द्वारा ताजमहल के पश्चिमी गेट पार्किंग के पास बैरिकेटिंग की गई। कार्रवाई के बाद व्यापारियों ने मंडलायुक्त रितु माहेश्वरी से मुलाकात की। उन्होंने मार्केट के अंदर हो रहे अवैध कब्जों को लेकर भी मंडलायुक्त को अवगत कराया। उन्होंने बताया कि ए.डी.ए द्वारा दुकानों का डिजाइन बनाया गया था, जिसका ना तो कोई फ्रंट है और ना ही कोई लुक है। पर्याप्त व्यवस्था न होने के कारण मार्केट पर्यटकों की पहुंच से दूर हो गया।
सोमवार को ताजमहल पश्चिमी गेट पार्किंग के पास नगर निगम द्वारा बेर के टीले की की गई कार्रवाई ने स्थानीय व्यापारियों के बीच हलचल मचा दी। इस कार्रवाई के बाद व्यापारियों के एक समूह ने मंडलायुक्त रितु माहेश्वरी से मुलाकात की और अपनी चिंताओं को व्यक्त करते हुए ज्ञापन सौंपा। मंडलायुक्त से मुलाकात के दौरान व्यापारियों ने नगर निगम की कार्रवाई पर अपनी नाराजगी जाहिर की और मीना बाजार में हो रहे अवैध कब्जों की समस्या से भी अवगत कराया। व्यापारियों का कहना है कि जिन लोगों के नाम पर दुकानें अलॉट की गई थीं, उनकी मृत्यु के बाद कुछ दबंगों ने उन दुकानों पर कब्जा कर लिया है। उच्चतम न्यायालय के आदेश के अनुसार जिनके नाम से दुकानें अलॉट की गई हैं, वही लोग उन दुकानों का संचालन कर सकते हैं, लेकिन ए.डी.ए अधिकारियों की मिलीभगत के चलते मीना बाजार में कई दुकानों पर अवैध कब्जे किए गए हैं, जो कि न्यायालय के नियमों की धज्जियां उड़ाते हैं।
साहब, मेरी दुकान ताजमहल पे थी और क्या कहते हैं बंद पड़ी हुई है और किसी ने मेरी दुकान पर कब्जा कर रखा है। अब वो दुकान खाली नहीं कर रहा है। मैं शिकायत भी साहब, मैं बहुत परेशान था, जा नहीं सकता था, ये चक्कर रहा।
उनको खाली वही लोग संचालित कर सकते हैं जिनको ये ये लाइसेंस दिया गया माननीय सर्वोच्च न्यायालय के आदेश से। ये लाइसेंस नो ट्रांसफ़र, ये कब्जा किसी तीसरे पक्ष का नहीं हो सकता है, जिसके नाम अलॉटमेंट है वही इसका संचालन करेगा। आज की स्थिति में ये है कि उस मार्केट के अंदर ए.डी.ए से की मिली भगत से एक एक आदमी ने, जो कि अलॉटी नहीं है, चार चार दुकानों पे कब्जा है उसका, चला रहे हैं वो। जो लोग एक्सपायर हो चुके हैं ना, उनकी दुकानों पे कब्जा कर दिया है। एक आदमी ढाबा चला रहा है दस दुकानों के अंदर घेर के, जिसको समझ लीजिए जो अलॉटी नहीं है उसका, और उसने पूरा ब्लॉक घेर रखा है। ए.डी.ए उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करता है।
चिन्हित व्यापारियों की मृत्यु के बाद उनके परिवारों को भी काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। इन व्यापारियों की विधवाएं और बच्चे भी मंडलायुक्त रितु माहेश्वरी से मिले और अपनी पीड़ा व्यक्त की। उन्होंने बताया कि दबंगों द्वारा उनकी दुकानों पर कब्जा कर लिया गया है और इसे लेकर कई बार अधिकारियों को सूचित किया गया है, लेकिन इसके बावजूद भी दबंगों के हौसले बुलंद हैं। अधिकारियों की निष्क्रियता के कारण दबंग अपनी मनमानी कर रहे हैं और गरीब व्यापारियों के हक पर डाका डाल रहे हैं।
मेरी परेशानी जी है कि मेरा खुद का ताला डरा, उसमें ताला तोड़ के नहीं है और अपना अड्डा लगा के नहीं है बैठा है। और मैं जाती हूँ तो बदतमीजी से बोलता है, दुकान को खाली नहीं कर रहा है। दिनेश।
दिनेश कुमार है और नेतागिरी नेतागिरी की धमकी देता है। सर मैं इतनी पढ़ी लिखी नहीं थी, मैं ए.डी.ए भी गई थी, दो तीन बार ए.डी.ए भी गई हूँ, यहाँ पे भी आई हूँ, तो मैडम ने पहले फ़ोन दिया, ए.डी.ए में मेरी कोई सुनवाई नहीं हुई है, नहीं नहीं हुई है। मेरे तीन तीन बेटी मैं कहाँ जाऊँ, मेरे ससुर चलाते, मेरे पति भी एक्सपायर हो चुके हैं।
व्यापारियों ने मंडलायुक्त से अनुरोध किया कि वे समस्या का तत्काल समाधान निकालें और अवैध कब्जों को हटाने के लिए कड़ी कार्रवाई करें। उन्होंने कहा कि अगर समय रहते इस पर ध्यान नहीं दिया गया तो मीना बाजार का वातावरण और भी खराब हो सकता है और स्थानीय व्यवसायियों को और भी अधिक नुकसान हो सकता है। मंडलायुक्त ऋतु माहेश्वरी ने व्यापारियों की समस्या को गंभीरता से सुना और उन्हें आश्वासन दिया कि उनकी समस्याओं का समाधान निकाला जाएगा। उन्होंने कहा कि ताजमहल के आसपास के क्षेत्र का विकास और वहां की सुविधाओं को बेहतर बनाना प्रशासन की प्राथमिकता है। इसके लिए उन्होंने संबंधित अधिकारियों को निर्देश दिए कि वे इस मामले की जांच करें और जल्द से जल्द आवश्यक कार्रवाई करें। SEA NEWS के लिए गोपाल शर्मा की रिपोर्ट।